आगे पीएम मोदी की अगुवाई में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पिछले साल फरवरी में प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना की शुरुआत की थी, जिसके तहत 300 यूनिट तक फ्री बिजली देने की बात कही गई थी। कैसे ये योजना भारत की ऊर्जा जरूरतों और आवश्यकताओं को पूरा कर रही है, जमीनी स्तर पर इसका जायजा लिया हमारे सहयोगी तापस भट्टाचार्य ने।
मैं इस वक्त हूँ गुजरात के गांधीनगर पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हर एक घर के ऊपर ये सोलर पैनल लगे हैं। तो हमने सोचा कि पता करते हैं कि ऐसा क्या है गांधीनगर और आसपास के इलाकों में कि हर घर के ऊपर सोलर पैनल लगा रहे हैं। आ, क्या इससे कोई फ़ायदा मिलता है? क्योंकि प्राइम मिनिस्टर मोदी ने भी कहा था कि हम हर एक घर को कनेक्ट करेंगे आ, सोलर पैनल के साथ। पीएम सूर्य घर इम्प्लीमेंटेशन भी किया जा रहा है, एक योजना है बहुत स्ट्रॉन्ग। आए हैं इस घर पे, डॉक्टर साहब का घर है। सर सबसे पहले अपना नाम बताइए।
I am doctor Gunjan Badrakhiya.
Doctor साहब, तो पहले ही बताइए, घर तो आपका शानदार है, उसके घर के चांस जो सुंदरता के साथ साथ एक इंटरेस्टिंग चीज़ देख रहे हैं कि ऊपर यहाँ पे हर एक घर के ऊपर सोलर पैनल लगा हुआ है, तो क्या फ़ायदा हो रहा है या ये ऐसे ही लगा हुआ है?
नहीं नहीं डेफिनेटली फ़ायदा तो बहुत हो रहा है।
फ़ायदा हो रहा है। अच्छा, एक जस्ट लोगों को जानने के लिए, क्योंकि लोग जानना चाहते हैं कि सोलर पैनल लगाने से क्या बिजली की बिल, जो बिल, बिल आती है उसमें क्या कटौती होती है, क्या उसमें कोई फ़ायदा होता है कि नहीं। थोड़ा सा पहले पता करते हैं कि पहले आप लोग यहाँ पे रहने से पहले क्या बिजली का बिल दे रहे थे, आ, आ, मतलब एक एवरेज के हिसाब से?
एवरेज के हिसाब से like it is around twelve thousand to thirteen thousand rupees
बारह से तेरह हज़ार महीने का।
महीने का।
जो सोलर पैनल लगा उससे कुछ फ़ायदा मिला?
नहीं नहीं डेफिनेटली उससे फ़ायदा
कैसे कैसे हम जानना चाहेंगे आपसे कि कैसे फ़ायदा मिला?
सो लाइक एवरेज हमारा बिल जो रहता था वो twelve thousand rupees per month के हिसाब से रहता था। So after like applying this solar तो ये बिल कम होके लास्ट मंथ का हमारा सिर्फ आठ सौ रुपये ही आया है।
क्या बात करें, सिर्फ आठ सौ रुपये का बिल है। आपको अच्छा लग रहा है यहाँ पे?
हाँ मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है।
हाँ, तो ये सोलर पैनल नया कुछ आप लोगों को समझ में आ रहा है कि ये सोलर पैनल, सोलर एनर्जी आप लोगों को पढ़ाया भी जा रहा है?
हाँ हमारा एग्ज़ाम था तभी हमें पढ़ाया था।
हाँ, तो अब
सा, साइंस में था हमारा।
और साइंस अब आपके घर पे है, तो यहाँ पे ऐसे बहुत से लोगों को आप देख पा रहे हैं कि ये लोग देख रहे हैं, आसपास के जो लोग हैं, हम आसपास के लोगों से ही बात कर रहे थे, उन एक पड़ोसी भी उनको भी यहाँ पे आए। मैम आप भी यहाँ पे आसपास रहती हैं, आप लोगों को भी कितना फ़ायदा मिल रहा है?
अभी तो एक महीना लगा है।
लगा है तो एक महीने में बिल आया है अभी तक या नहीं आया?
नहीं आया है नहीं आया।
बिल नहीं आया। अच्छा, घर की जो औरतें हैं उनको बजट लेके चलना पड़ता है, तो आपको लगता है ये फ़ायदा मिला क्योंकि बजट में सब चीज़ आ रही है, आपको आपके पास शायद वो दस बारह हज़ार एक्स्ट्रा बच रहा है।
हाँ ये बहुत ज़रूरी है।
बजट फ्रेंडली है, महिलाओं के लिए फ़ायदा है, जो पुरुष हैं उनके लिए फ़ायदा है, क्योंकि कम से कम दस से बारह हज़ार का फ़ायदा अगर कहीं पे हो रहा है तो वो यहाँ पे है। सोलर पैनल लगाना एक थोड़ा सा महंगा ज़रूर होता है, लेकिन जिस तरीके से आ, सरकार ने सब्सिडी दी है और उसके बाद ये लॉन्ग टर्म में ये इन लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा देने वाला है। क्या पर्सन सौरभ बख्शी के साथ मैं तापस भट्टाचार्य, दूरदर्शन समाचार, गांधीनगर, गुजरात।